Hello and welcome to RLR Excel network. मैं हूं आपका दोस्त और आज की इस अमेजिंग मैजिकल वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि एक्सेल के अंदर अगर आपके पास टाइम दिया गया हो और आपसे कोई कहे कि उस टाइम के अंदर आप आवर्स या मिनट्स को ऐड करो तो वो आप कैसे कर सकते हैं एक्सेल के अंदर, ये चीज़ मैं आपको इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूँ। ऑलराइट, सो उसके लिए मैंने क्या किया हुआ, इस एक्सेल की शीट के अंदर एक कॉलम के अंदर टाइम लिया हुआ और एक कॉलम के अंदर मैंने आवर्स को लिखा हुआ है। आवर्स को देख सकते हैं आप, मैंने डायरेक्टली इंटीजर फॉर्मेट में भी लिखा हुआ है, यानी कि दो घंटे और पाँच घंटे, और जीरो पॉइंट सिक्स आवर्स यानी कि पॉइंट्स के अंदर भी कन्वर्ट करके लिखा हुआ है। तो मैं आपको दोनों को बताऊंगा कि किस तरीके से ये काम करता है। तो उसके लिए हम टाइप करेंगे इज इक्वल टू, जिस टाइम के अंदर आप आवर्स को ऐड करना चाह रहे हैं उस टाइम को आप सिलेक्ट करें, प्लस बटन को प्रेस करें, ब्रैकेट को ओपन करें और उसके बाद जितने आवर्स को आप जो है ऐड करना चाहते हैं उस आवर्स वाले सेल को सिलेक्ट करके डिवाइडेड बाई 24 कर दें और उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर कर देंगे। उसके बाद देखेंगे तो आपका जो आवर्स है वो ऑटोमेटिकली इतना ऐड हो जाएगा। अब आप इसको जो है नीचे कॉपी पेस्ट करेंगे तो आपको सभी का रिजल्ट मिल जाएगा। जहां पर जो है इंटीजर वैल्यू यानी कि बिना डेसिमल वैल्यू वैल्यूज को आवर्स में हमने लिखा हुआ है उसका टाइम आप इजीली समझ सकते हैं कि छः बज के तेईस मिनट के अंदर अगर मैंने पाँच घंटे ऐड किया तो ये ग्यारह बज के तेईस मिनट हो गया, यानी कि छः पाँच ग्यारह तेईस। तो ये आप समझ सकते हैं। लेकिन जहां पर पॉइंट्स में लिखा हुआ है वहां पर आपको कंफ्यूजन हो सकती है। तो उसका सॉल्यूशन ये है, उसका जवाब ये है कि अगर मैं कोई भी वैल्यू को जो है पॉइंट्स में लिखूंगा तो मैं कैसे लिखूंगा, zero point one, zero point two, zero point three से लेकर मैं जो है 0.10 यानी कि 0.9 तक जाऊंगा टोटल, यानी कि टोटल मैं 10 टाइम्स को अगर मैं कन्वर्ट करूंगा या काउंट करूंगा तो वो एक बनता है। ऑलराइट, और अगर हम देखें तो हमारे एक घंटे के अंदर 60 मिनट होते हैं, यानी कि 60 डिवाइडेड बाई 10 है ना, यानी कि अगर मैं पॉइंट वन से लेकर पॉइंट टेन तक जाता हूं तो टोटल टेन टाइम्स काउंट करते हैं। उसी तरीके से अगर मैं सिक्सटी को जो है डिवाइड करता हूं टेन से तो टोटल सिक्स आता है। इसका मतलब कि अगर आर्स जो है ज़ीरो पॉइंट सिक्स लिखा हुआ है, इसका मतलब कि ज़ीरो पॉइंट सिक्स को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स से तो ये बनता है थर्टी सिक्स, यानी कि दो बज के तेईस मिनट के अंदर अगर आप छत्तीस मिनट को ऐड करेंगे तो वो बन जाएगा दो बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स। पैरेलली यहाँ पर भी कि अगर ग्यारह बज के तेईस मिनट के अंदर वन पॉइंट फाइव लिखा हुआ है, यानी कि जो है ग्यारह बज के तेईस मिनट्स को के अंदर जो अगर आप पहले एक घंटा जोड़ेंगे तो वो बारह बज के तेईस मिनट बन जाएगा। अब उसके बाद पॉइंट फाइव रह गया तो पॉइंट फाइव यानी कि छः, हर घंटे के हिसाब से दस को डिवाइड करने पर छः आता है, यानी कि छः पंजे तीस, यानी कि ग्यारह बज के तेईस मिनट के अंदर अगर आप डेढ़ घंटे ऐड करते हैं, यानी कि एक घंटे तीस मिनट ऐड करते हैं तो वो बन जाता है बारह बज के तिरपन मिनट। ऑलराइट, सो इस तरीके से जो है आप आवर्स के अंदर जो है आप टाइम को ऐड करके अपनी कैलकुलेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ और भी होता है कि जब आप टाइम के अंदर किसी आवर्स को एडिशन वगैरह या करते हैं या सब्सट्रैक्शन करते हैं तो वो ए एम और पी एम को ऑटोमेटिकली पकड़ लेता है, ऑटोमेटिकली जो होता है कैप्चर कर लेता है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, सो इस तरीके से जो है आप एक्सेल के अंदर टाइम के अंदर आवर्स को ऐड कर सकते हैं और अपना मनचाहा रिजल्ट पा सकते हैं। आई होप कि आज की जो वीडियो है वो आपको पसंद आई होगी।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में किसी और मैजिक ट्रिक के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय।